देखे मैंने अपना फेवरेट स्टार्ट अबोर्ड भी लिया है और होप करती हैं आपको लाइट क्लियर में मेरा चिली चिकन अच्छे से विजिबल हो रहा होगा कितना सुंदर मैंने प्रेजेंट कर रहा है लग रहे ना बढ़िया गानिश कर है सेसमे सीज के साथ और विनेगर और सोय सॉस भी आड़ करी है तो लग रहा है ना टेम्टेंग आए तो देखते हैं इसकी रेसिपी आईए तो नोट करते है अपने इंग्रीडियन्स हमें चाहिए ग्रीन चिली हरी मिर्च कटिय हुई हमें चाहिए मैयदा दही डही जसाटने नहीं अनियन्स कटे हुए, गानिश के लिए, कुछ हमार को चाहिए, तिल, सेसमे सीट्स, गानिश के लिए, गालिक लोफ्स, कटी हुई, लस्तन, कटा हुआ, हमार को कुछ चाहिए, पिकल, जालपीनो, ये एक ओप्शनल है, ग्रीन, रेड, येलो, बेल पेपर, पीली, लाल, हरी, शिम्ला मिर्च, अनियन्स, कटे हुए, डाइस, डाइस काटने हैं, हमें अपने वेजीज को, 250 ग्राम्स हमें चाहिए, चिकन, और कुछ गालिक की पेस्ट, पर मेरिनेशन, साथी में हमें चाहिए, इसलरी, इसको थिक क करने के लिए, कॉन स्टार्च, और कुछ हमें चाहिए, विनेगर, डाक सोया सॉस, और ग्रीन चिली सॉस, होब आपको आज की इंग्रीडिन्स समझ आ गया होंगे, अब हम इसकी प्रेपरेशन शुरू करते हैं, जो की हम करेंगे, अपनी ये 250 ग्रेस्ट का बोनलेस चिकन ह इसको हम करते हैं, पहले अपने चिकन को काटने से, इस साइस का हमें इनको काटना है, अब हम अपने बोल में डालते हैं, लगपक, तू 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 त्री, मैदे के चम्मच, कॉन फ्लार, एक काटोरी दही, बिंजर गालिक पेस्ट, नमक, स्वाद अनुसार, लसन अद्र की पेस्ट के साथ साथ, हम डालेंगे अपनी लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार, यानि की रेड चिली पाउडर, मिक्स वेल, ओल दे इंग्रीदियन्स, अच्छी से मिलानेगे, एक टिक पेस्ट हमें बनानी है, अब इसके पाउनेगे अच्छा करने देंगे, ओ इसको अथ keto मिलाएंगे को ट्रोस्ठ करेंगे हो अब अब चले है कटियू To करेंगे हम कट्पी हरे मर्च ग्रीन चिली फिर प्रीन चिली आ अब अपना कटा वह आनियन चिंटतने नच रोगस को कटा रहा हिए हमकिर में कटा ह 3000 नार बांने मय-चले मखरीष चले प्टह итоге साथी में हम डालेंगे पीली शिम्रा मिल्ड देखें कलर चुछ में वाइप रेंट लग रहे हैं और इनको अच्छेते मिक्स करेंगे अच्छेते मिल्ड आपको चिली शिकें के लिए तो आपको नहीं जाना पड़ेगा मेक्शिर करना कि इसे क्रण्ज को आप जयाने देना इनको हमने रोस्ट करना है हाई फ्लेम में ओवर्फॉक नहीं करना विदियो को इतना प्यार देने के लिए थांक्यू थांक्यू सो मच अच्छ में दी शॉड्स को तो आपको जादा ही च्यार दे रहे हो और हाँ यद थाउजन सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो मैं लाइज कुपिंग करके दिखाऊंगी आपको जालेंगे एक चमत रेचिली सॉस अगर आपको अस्तिफा जादा पसंद है तो आप 2 चमत भी अपनी ग्रीन चिली सॉस हम डालेंगे एक चमत डाक सोया सॉस साथी में हम डालेंगे अपना एक चमत विनेगर होप आपको सारी सॉस अच्छे से समझ आ रही है अब आपको इन सब को अच्छे से मिक्स करना है सॉल्ट आप अभी मत डालना तो अब एंड में डालेंगे क्योंकि जो मैडीनेशन में हमने चिकन कर रहे है उसमें अल्रेडी हमने सॉस डाली हुई है बस अब आप अपना ग्यास की फ्लेम को बंद कर दीजिए अब हम पहले अपने चिकन को मैरीनेटर चिकन को डीफ फ्रा तूद्पिक डाल के यह एक टेकनीक होती है जिससे हमें पता चल जाता है हमारे ओल की इंटेंसिटी अब हम अपने मेरिनेटे चिकेन प्रेस पीसिस जो की है 250 ग्राम जो हमने डाइ शेप में कट करें थे और मेरिनेट करा था उसको अच्छे से मिक्स करेंगे और फ्राइ करेंगे इसको हाफ एन आर हमने रेस्ट करने के लिए दिया है अब आप अच्छे से इवन लिखोखो अगर आप बहुत तेज जैस में इसको बहुत अच्छे से इवन लिखोखो आप उइल जब बहुत जदा खीतप हो जाएगा तब करम करोगे तो फेल यह बाहर से तो कुक हो जाएंगे पर अंदर से रो रह जाते हैं तो आप इसको evenly cook करना medium to high flame पर दी इच बीच में इसको इसकी size को turn करते रहना, flip करते रहना ताकि ये दोनों size से equally cook हो मेरे इंस्टा चानल को भी follow करिए जो की है wellness diet 29 w e ll n e s d i e t 2929 और मैंने description में, मैंने description पे अपना इंस्टा आईडी का भी link डाला हुआ है और पूरी इसके ingredients और recipe भी डाली हुई है, अगर आपको English में देखनी है, तो आप वहाँ जाके अच्छे से समझ के इसको as it is बना सकते हैं, thank you for loving me so much और आपको कुछ भी बनाना है, कुछ भी सीखना है, तो मुझे comment section पे जरूर बताइए कि मैं next dish आप लोगों ते लिए क्या बनाओ, मैं surely वो ही cook करूंगी हमारा एक portion बिल्कुल ready हो गया है, लेखे कितना अच्छा golden color आया है, और यह अच्छे से defry हो गये हैं, अब इनको हम separate करेंगे और अपना बापी batch fry करेंगे अगर इसके easily इनके अंदर फोग जा रहा है, तो यह बिल्कुल cooked हो गये है अब हम अपने veggies पे आएंगे, गैस को on करेंगे और अपना chicken pieces डालेंगे इस पे, अब हम डालेंगे salt to taste आपको जितना salt पसंद है, आप उतना डालिए, स्वाध अनुसार नम, हम डालेंगे दो चमज पानी और इसकी एक थिक सी paste बनाएंगे और बहुत अच्छे से इसको mix करना है, ताक कि कोई लंस नफ रह जाएं इसमें देखिए हमारी एक थिक पेस्ट रेडी हो गई है, अब इसको हम डालेंगे अपने chili chicken की अंदर और इसको अच्छे से हम भूनेंगे, हमें थिक chili chicken अच्छा लगता है, आपको जैसा लगे, आप उतना पानी राय की इसकी consistency उस हिसाब से बैलन्स कर सकते हैं, लोग रायना टेस्टी, इसका मन नहीं करेगा, इतने टेस्टी chili chicken को खाने के लिए, तो मेरी रेसिपी तो देखनी पड़ेगी, और step by step ऐसे ही बनाना, और गैस को बंद कर दीजिए, थोड़े से green onion, हरा प्यास कटा हुआ, और डाल दीजिए उपर, त थोड़ी सी green chilies भी और डाल दीजिए, जिसको जादा थीका अच्छा लगता है, तो हमने एक सुन्दर सी starter plate ली है, जिसमें हमने red chili sauce डाली है, अब हम डालेंगे अपनी chili chicken की सबजी, इतने colors और इतनी tasty's, सब लोगों के लिए ready है, आ जाईए, जिस जिसने खानी है, इसको हम गानिश करेंगे, कुछ sesame seeds के साथ, और कुछ मतलब सफेद दिल, और कुछ green onions के साथ, हरे प्यास के साथ, hope यह आपको बहुत जादा tempting लग रहा है, जैसे मुझे लग रहा है, और मुझसे तो बिल्कुल weight नहीं हो रही इसको खाने के लिए, किस-किस को पसंद है, साथ में मैंने red chili sauce भी ली है, तो guys, जिसको खाना है यह chili chicken, उसको तो मेरी video पूरी end तक देखनी पड़ेगी, किस देखने जही पाने आपी, मुझसे तो वेट नहीं हो रहा इतना टेस्टी चिकेन, टेस्ट करने के लिए आईए आप लोग भी इसको टेस्ट करिए थांक यू पो वाचिंग, वेल्नेस डाइट लग रहा है ना यमी, किसका मन नहीं खरेगा इतना जूसी चिली चिकेन खाने के लिए होप आपको आज की मेरी वीडियो बहुत इंट्रस्टिंग और अच्छी लगी होगी इस चिली चिकेन को इस तरीके से, इजी तरीके से झाल